नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपकी अपनी ही चैनल Invest For Wealth पे। दोस्तों बात करेंगे कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन से stocks में आप ट्रेड कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ने से पहले चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर हिट कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। गाइस नीचे डिस्क्रिप्शन में धन में demat account ओपनिंग के लिंक है, जहाँ पे बिल्कुल free of cost trading view मिल जाता है और बहुत सारे टेक्निकल फीचर्स हैं जो कि अदर ब्रोकिंग प्लेटफॉर्म्स में आपको नहीं मिलने वाले हैं। ब्रोकिंग का चार्जेस, Brokerage जो है ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर है, बट अगर आप घर में किसी लेडीज़ के नाम से ओपन करवाते हैं तो सिर्फ टेन रुपीज़ पर ऑर्डर लगते हैं। तो अभी अभी आप demat account ओपन करवाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमारे लिंक से demat account ओपन करवाते हो तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको अपने प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप में भी ऐड कर लेते हैं। अभी अगर हम बात करें मार्केट की, आज का मार्केट काफ़ी शानदार रोलर कोस्टर भरा राइड रहा है और होप आपने बहुत शानदार पैसे बनाए होंगे। आज का मार्केट अगर देखेंगे मॉर्निंग में यहाँ पे कहीं ओपन होता है approx approx flat market forty two thousand, forty four thousand two hundred sorry. And हमारा हमारा ट्रेड क्या था, कल हमने क्या डिस्कस किया था कि अगर मार्केट यहाँ पे ये वाला स्विंग ब्रेकआउट कर रहा है, मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुला या थोड़ा बहुत गैप डाउन खुला, खोलने के बाद ये स्विंग ब्रेकआउट कर रहा है तो हम एक बाइंग साइड के लिए प्लानिंग कर सकते हैं। तो एग्जैक्टली मार्केट में फर्स्ट हाफ में बाइंग साइड में मिला और अच्छा खासा टारगेट बना। उसके बाद मार्केट ऊपर से नीचे की तरफ भी आया, ऊपर टॉप पे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखोगे एक सुंदर सा बॉक्स पैटर्न की संरचना किया था और बॉक्स पैटर्न को हम लोगों ने ट्रेड किया, बहुत शानदार पैसा मार्केट ने हमें दिया है। नीचे की तरफ पुट साइड में जीरो हीरो में भी कमाल हो गया। ये लास्ट वाले टाइम पे अगर आप देखोगे थ्री टू फोर्टी फाइव का कैंडल बहुत अच्छा खासा नीचे आया, यहाँ पे ट्रेंड लाइन था, ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन हुआ और बहुत सही पैसे बने हैं। अगर आपने ट्रेड किया था कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ पे एक छोटा सा और पैटर्न आपको नजर आ रहा होगा, तो हेड एंड शोल्डर आप कह सकते हो, यहाँ पे अप्रॉक्स अप्रॉक्स यहाँ पे वो भी बनाया है। तो मल्टीपल ट्रेड्स, मल्टीपल ट्रेड्स के रीज़न थे, मल्टीपल ट्रेड्स थे, आप बड़े आराम से आज का ट्रेड कर सकते थे। यहाँ पे टॉप पे अगर हम देखेंगे यहाँ पे भी है। तो अभी अगर कल का मार्केट देखें, कल मार्केट क्या कह रहा है, अभी वन डे के टाइम फ्रेम पे पर एक, अगर एक बार हम आते हैं तो यहाँ पे मार्केट कल हमने क्या डिस्कस किया था, 150 के ऊपर मार्केट की क्लोजिंग आ गई है डेली टाइम फ्रेम पे, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। अब अगर इसके ऊपर निकलता है तो बहुत अच्छा खासा ऊपर मिल सकता है, लेकिन आज के दिन इंगल्फिंग कैंडल बहुत बड़ा बेरिश कैंडल बना दिया है। कहीं ना कहीं यहाँ पे डबल टॉप का फॉर्मेशन है, अगर आप बड़े ध्यान से देखोगे। लास्ट आपको याद होगा मार्केट में मैंने डिस्कस किया था कि जब मार्केट ने लाइफ टाइम हाई को अपने टेस्ट किया था, एक करंट सा लगा था, वहाँ से बहुत तगड़ा बेरिश पैटर्न आया था। एग्जैक्टली आज यही हुआ है। लाइफ टाइम हाई था जो कि हाई बना था थर्टीथ मई को, थर्टीथ मई से मई वाला हाई आज टेस्ट किया, टेस्ट करते ही मार्केट ऊपर के लेवल से बिल्कुल फॉल हुआ है। डबल टॉप जैसा फॉर्मेशन है, बहुत अच्छा खासा फॉल भी दे सकता है ये। अगर नीचे 43,700 के नीचे सस्टेन करना स्टार्ट करता है। सारा एरिया है एक जहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट किया है 700 से 600 तक का एरिया। ये लेवल्स अगर निकाल रहा है तो मार्केट थोड़ा सा कंटिन्यूस गिरावट में हमें देखने को मिल सकता है और थोड़ा बड़ा गिरावट हमें दिखा सकता है। अभी हम फिलहाल क्या कर सकते हैं, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे एक बेरिश कैंडल मिल गया है तो हम कोई बात नहीं है, प्लान हम उसी के अकॉर्डिंग करने वाले हैं। यहाँ पे 44,000 के आसपास क्लोजिंग हमें मिलता हुआ नजर आया है। नीचे एट हंड्रेड तक का एक एरिया है, ये एरिया है 780 से 800 तक का एरिया है। अगर थोड़ा बहुत गैप अप फ्लैट खुल रहा है, गैप अप खुल रहा है थोड़ा बहुत, मतलब 20-50 पॉइंट और फ्लैट खुल रहा है, खुलने के बाद forty three, forty four thousand का लेवल ब्रेकडाउन कर रहा है तो हम सेलिंग साइड में जाएंगे। 200 तक का हमारा टारगेट यहाँ पे रहेगा। बट अगर मार्केट बड़ा गैप अप खोल दे रहा है कहीं 200-300 पॉइंट और फिर से इस ट्रेंड लाइन के ऊपर चला जा रहा है तो कहीं ना कहीं हम ब्रेकडाउन फेलियर कंसीडर करेंगे, यानी 150 के ऊपर भी चला जा रहा है तो हम एक ब्रेकडाउन फेलियर कंसीडर करेंगे और मार्केट फिर यहाँ पे वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। कल का दिन अवॉइड करेंगे, कल की क्लोजिंग डिसाइड करेगी मार्केट कंटिन्यूस नीचे करने वाला है या ऊपर जाएगा। अगर क्लोजिंग ऊपर की तरफ आ गई तो परसों फिर मंडे को हम अच्छा खासा बाइंग साइड में हमें सिनेरियो मिलेगा। तो कल का दिन थोड़ा सा पेचीदा रहेगा अगर आप सही तरीके से देख के नहीं किए। चाहता मैं क्या हूँ, सबसे अच्छा ट्रेड और सबसे बेस्ट ट्रेड क्या मिलने वाला है, या तो मार्केट फ्लैट खुल के ये एरिया क्रॉस करे या मार्केट थोड़ा बहुत गैप डाउन खोल दे, फिर भी नीचे का ही सिनेरियो रहेगा। ये दो सिनेरियोज में हम अच्छे खासे ट्रेड कल ले सकते हैं। अभी हम बात करेंगे Nifty की। अगर हम Nifty में आते हैं, Nifty में भी आज शानदार ट्रेड रहा है। लास्ट वाले टाइम पे थोड़ा सा यहाँ पे आपको फंसाने की कोशिश किया है, बट ऑल ओवर जो ट्रेड रहा आज काफ़ी अच्छा रहा। ऊपर के लेवल से नीचे के लेवल से अच्छा खासा ऊपर गया, उसके बाद फिर सेलिंग भी आई है, तो बहुत बढ़िया ट्रेड हम लोगों ने किया। आप भी अगर आज ट्रेड किए हो, कैसा रहा आज आपका डे कमेंट करके जरूर बताइएगा। इससे लोग मोटिवेटेड रहेंगे, लोगों को लगेगा कि हाँ भाई मार्केट में पैसा यार बन रहा है और लोग बना सकते हैं। अगर लोग बना सकते हैं तो वो बंदा क्यों नहीं बना सकता जो मार्केट में लगा हुआ है या मार्केट में कोशिश कर रहा है, राइट। अभी अगर हम देखेंगे, रिमूव ऑल ड्राइंग कर दिया हूँ। वन डे के टाइम फ्रेम में अगर हम चलेंगे, हमने लास्ट क्या डिस्कस किया था, मार्केट बहुत अच्छा टॉप पे निकल गया है, लेकिन अभी क्या सिनेरियो बना दिया, एक बेरिश इंगल्फिंग बना दिया है टॉप पर, जो कि एक बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न है। यानी 600 के नीचे अगर मार्केट निकला तो थोड़ा सा हम बेरिश होते हुए नजर आ सकते हैं। ये 600 का एरिया रहेगा हमारा, 600 से 620। कल का हमारा प्लानिंग क्या रहेगा, मार्केट थोड़ा बहुत गैप डाउन खुल जाए और सेलिंग साइड में ही पैसा हमें दे देगा। अगर मार्केट थोड़ा सा फ्लैट या गैप अप खुलता है, खुलने के बाद अगर 620 टू 600 का लेवल ब्रेकडाउन कर रहा है, हम सेलिंग साइड में जाएंगे। बाइंग थोड़ा सा अवॉइड करना है। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल रहा है, खुलने के बाद 720 के ऊपर निकल रहा है, तभी हम बाइंग करेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर बहुत बड़ा गैप अप खुल गया यहाँ पे कहीं या यहाँ पे कहीं, तो मार्केट वॉलेटिलिटी क्रिएट करता हुआ आपको मिलेगा। अवॉइड करना ज़्यादा समझदारी रहेगा। अगर हम बात करें stocks की, तो सबसे पहले हमारे पास रहेगा टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स में नज़र रख लीजिएगा, अच्छा खासा पैसा आपको देता हुआ मिल सकता है ये। यहाँ पर हमने कल डिस्कस किया था कि मार्केट यहाँ पे एक फ्लैग एंड पोल जैसा पैटर्न कर सकता है। उसके बाद <clears throat> यहाँ पे मार्केट निकला है, निकलने के बाद हम देखेंगे कि शार्प सेलिंग हमें देखने को मिल गई है और यहाँ पे एक डबल टॉप के बाद एम पैटर्न का एक्टिवेशन हुआ है। हमने डिस्कस किया था 565 का लेवल अगर तोड़ेगा तो हम सेलिंग साइड में जा सकते हैं। 565 तोड़ते ही सीधा 10 पॉइंट का मूव, अप्रॉक्स अप्रॉक्स 10 पॉइंट का मूव मिल गया है। उसके बाद रिटेस्ट करके अगेन कंटिन्यूशन में जा रहा है, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा सेलिंग अभी हमको मिल सकता है। आप कह सकते हो सेलिंग कह सकते हो इसको, या कह सकते हो एक प्रॉफिट बुकिंग का सिनेरियो। तो क्या करेंगे हम, कल हमारा प्लानिंग रहेगा 557 के नीचे अगर निकल रहा है सेलिंग साइड में प्लान करना, और 565 के ऊपर निकल रहा है तो एक बाइंग साइड में प्लान करते हुए हम मिल सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ONGC पे नज़र रखिएगा। ONGC मैं यहाँ पे लगा ले रहा हूँ। वैसे मैं छोटे stocks चूज़ करता नहीं हूँ, बट आज मुझे ये थोड़ा सा अच्छा लगा। क्यों अच्छा लगा, एक अच्छा खासा रैली यहाँ पर आप देखोगे कि ये बहुत अच्छा खासा रैली मिला। रैली मिलने के बाद मार्केट ना एक साइडवेज हुआ, सॉरी मार्केट एक साइडवेज हुआ। साइडवेज होने के बाद एक फ्लैग एंड पोल टाइप का पैटर्न बनाया है कहीं ना कहीं। तो हम क्या करेंगे, हम फ्लैग एंड पोल को उतना ज़्यादा मैं सीरियस में ना भी लूँ अगर, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक रेंज मार्क करूँगा और अगर मार्केट 156 के ऊपर निकलता हुआ कहीं भी आपको मिल रहा है, 156.50 के ऊपर निकलता हुआ मिल रहा है, तो हम एक बाइंग साइड में प्लान करेंगे। हमारा टारगेट बहुत शानदार रहने वाला है। यहाँ पे देखिए डेली टाइम फ्रेम पे भी यहाँ पे स्विंग जैसा है कुछ ट्रेड एक्टिवेट हो रहा है, जिसे हम डब्ल्यू पैटर्न कह सकते हैं। तो इस पर थोड़ा सा नज़र रखिएगा, हो सकता है यहाँ पे आपको स्विंग ट्रेडिंग भी कोई मिल जाए, जो टारगेट्स बन रहे हैं आने वाले टाइम पे 161 और उसके ऊपर के भी देखने को मिल जाएंगे। हम जो भी डिस्कशन करते हैं, चाहे stocks हो चाहे Banknifty Nifty हो, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस और levels के लिए करता हूँ। यहाँ पे मेरा पर्सनली कोई भी सुझाव नहीं है आपको कि आप कुछ बाय कर लो या सेल कर लो। जो भी आप ट्रेड करोगे अपने रिस्क पे करोगे। हमारा यहाँ पे आपके प्रॉफिट या आपके लॉस से कोई जिम्मेदारी नहीं है। हम ना ही हम आपको प्रॉफिट में कुछ देने वाले हैं, ना ही आपसे प्रॉफिट में कुछ, ना ही आपको लॉस में कुछ देने वाले हैं, ना ही आपसे प्रॉफिट में कुछ लेने वाले हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।